Hi guys, good evening all of you. आज हम इस वीडियो में UPTET 2013 के पेपर को सॉल्व करेंगे और इस वीडियो में हम केवल मैथ पार्ट को कवर करेंगे। और इससे पहले हमने यूपी टेट की जितनी परीक्षाएँ हुई हैं उसके मैथ पार्ट का हमने वीडियो बना दिया है। जैसे 2013 के बाद जो परीक्षाएँ हुई हैं यूपी टेट की, जैसे 2014 में हुई थी, 15, 16, 17, 18, 19, 20, यानी 20 का मतलब 21, जितनी भी परीक्षा हुई यूपी टेट की उन सब परीक्षाओं के मैथ पार्ट को लेकर के हमने वीडियो बना दिया है। केवल ये 2013 का और 2011 का रह गया है। 2013 का तो मैं ये बना रहा हूँ और इसके बाद 2011 का भी मैं बना के डाल दूंगा। और मैंने उसका एक प्ले लिस्ट बना दिया अपने चैनल पे, तो आप वहाँ से सब वीडियो को देख सकते हैं। चलते हैं, वीडियो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने, समीकरण <clears throat> दो की घात एक्स प्लस पाँच बराबर दो की घात एक्स प्लस तीन प्लस बारह में एक्स का मान है। तो सबसे पहले देखिए ये दो की पावर कितनी है, एक्स प्लस पाँच, तो हम इसे लिख सकते हैं एक्स प्लस तीन इंटू दो की घात दो। ये पाँच है, इसको हमने दो भागों में तोड़ दिया है। तो जब गुणा में घातें जुड़ जाती हैं तो तीन और दो पाँच हो जाएगी। इस तरह से हमने दो भागों में विभक्त कर लिया है और बराबर है आपका दो की पावर एक्स प्लस तीन और ये प्लस का बारह है। अब आप देख रहे होंगे दो का वर्ग कितना होता है, चार होता है। तो आप लिख सकते हैं संख्या को चार इंटू दो की घात एक्स प्लस तीन बराबर दो की घात एक्स प्लस तीन प्लस बारह। आप देख रहे हैं ये चार हैं और ये एक है, तो इसको इधर लाएंगे तो माइनस हो जाएगा और चार में से एक घटाएंगे तो तीन बचेगा। तो घटाइए, तो आप यहाँ लिख सकते हैं चार में से एक गया तो तीन और ये दो एक्स की पावर नहीं, दो की पावर एक्स प्लस तीन बराबर कितना रहेगा, ये बारह रहेगा। तीन से बारह को काटेंगे तो चार बार कटेगा और चार को आप लिख सकते हैं दो की घात दो। अब आप घाताओं की तुलना कर सकते हैं, दो की घात यहाँ और यहाँ दोनों बराबर रख देंगे तो यहाँ x plus तीन बराबर हो जाएगा कितने के, दो के। तो मान लीजिए हमने यहाँ x plus तीन बराबर हमने रख दिया दो के, तो अब आप यहाँ देख रहे होंगे कि x की जो वैल्यू आएगी हल करके वो आएगी माइनस की एक, क्योंकि तीन को उधर ले जाएंगे तो माइनस का तीन हो जाएगा और दो में से तीन घटाएंगे तो माइनस का एक बचेगा। तो आप देख रहे होंगे इसमें x बराबर माइनस एक ऑप्शन ए हमें है, तो आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगले प्रश्न में आप देख पा रहे होंगे यदि व्यंजक x square minus two a x plus a square को x प्लस ए से यदि भाग दिया जाए तो शेषफल कितना आता है, चार आता है। तो आप इसमें क्या करेंगे, x प्लस ए का मतलब क्या हुआ कि आप x प्लस ए से जब भाग दे रहे हैं ना तो शेषफल कितना आ रहा है चार, तो आप इसे जीरो के बाद रख लीजिए और x का मान निकालेंगे तो यहाँ से माइनस ए आ जाएगा। तो आप माइनस ए इसमें रख दीजिए, ये शॉर्ट ट्रिक है एक तरह से, नहीं तो इसका भाग दे करके तब निकालेंगे इसे तो वो अलग आएगा इसका। तो x की जगह पे आप क्या लगाएंगे, माइनस ए। तो देखिए माइनस ए जब x की जगह पे ए लगाएंगे इसमें तो ये इस तरह से बनेगा और माइनस टू ए एक्स की जगह पर माइनस ए लगा देंगे यहाँ पर भी इस जगह पर प्लस ए स्क्वायर। तो x की वैल्यू उन्होंने माइनस ए लगा दिया तो आपका शेषफल चार आ रहा है तो उसे बराबर में चार हम ऐसे रख देंगे। अब आप देख रहे हैं इसका स्क्वायर करेंगे तो ये ए स्क्वायर आएगा माइनस ये माइनस और ये माइनस ये प्लस हो जाएगी आपकी, तो यह माइनस से माइनस प्लस कर देंगे और माइनस ए का स्क्वायर किया ना तो इसलिए हमने माइनस माइनस प्लस यहाँ भी कर दिया ये, तो ये आपका टू ए स्क्वायर बनेगा प्लस ए स्क्वायर बराबर चार। आप देख रहे होंगे एक और दो तीन, तीन और एक चार, चार ए स्क्वायर बराबर चार हो गया। तो आप बता सकते हैं कि ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी आएगी, एक आएगी, ठीक है ना, कि चार ए स्क्वायर बराबर चार, चार से चार कट जाएगा एक बार। जब ए स्क्वायर की वैल्यू एक आ गई तो आप बता सकते हैं इसमें कि ए बराबर कितना आएगा, वो प्लस माइनस एक आएगा, क्योंकि ये वर्गमूल जब लेते हैं तो प्लस माइनस का चिन्ह लगा देते हैं, तो आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाता है यहाँ पर। अगला प्रश्न आपके सामने देखिए, ये संख्या दी गई है एक से लेकर के दस तक की, ये है प्राकृतिक संख्या प्रथम दस, क्योंकि दस प्राकृतिक संख्या दस तक गई है ना, इसलिए प्रथम दस प्राकृतिक संख्याओं का योग का जो फॉर्मूला होता है, वैसे तो होता है प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योगफल का फॉर्मूला होता है n n plus one upon two, ये होता है। लेकिन यहाँ माइनस पाँच पचास भी लिखा है, तो आप इस पूरे को जब हल करेंगे, यहाँ मान लीजिए इस फॉर्मूले को लगा करके इसकी वैल्यू जब निकालेंगे आप, तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो मान आएगा वो आएगा आपका दस ब्रैकेट में दस प्लस एक बट्टे दो माइनस पचास। अब देख रहे होंगे आप, जब दो से काट देंगे इसको दस को तो पाँच बार कटेगा, और दस और एक होता है ग्यारह, ग्यारह का गुणा अगर पाँच में कर देंगे तो कितना आ जाएगा, पचपन आ जाएगा, और माइनस आगे पचास भी है। तो आप जब इसे हल कर लेंगे तो कितना आएगा, पाँच आ जाएगा। यदि किसी ऑप्शन में है पाँच तो आप उस पर टिक कर देंगे तो ऑप्शन बी सही हो जाता है। अगला प्रश्न आप देख रहे होंगे, यदि प्रेक्षणों जो कि प्रेक्षण दिए गए हैं इन सब का जो है माध्य कितना दिया है, नौ दिया है, तो तीन प्रेक्षणों का माध्य कितना होगा। देखिए पहली बात तो माध्य का फॉर्मूला होता है कि सबका योगफल और बट्टे कुल संख्या कितनी है। तो पहले तो आप देखिए योग कीजिए सबका, एक दो तीन चार पाँच, पाँच तो एक्स हैं तो आप पाँच एक्स लिख लेंगे ऐसे, और बाद बाकी इन सबको अलग से जोड़ लीजिए। जैसे तीन और पाँच होता है आठ, आठ सात होता है पंद्रह, पंद्रह दस होता है पच्चीस, और शॉर्ट फॉर्म में जोड़ना हो तो तीन और सात दस, दस और दस बीस और पाँच पच्चीस, इस तरह से आपका टोटल जो बन जाएगा पच्चीस बनेगा, तो आप पच्चीस यहाँ लिख देंगे। बट्टे टोटल संख्या कितनी है, एक दो तीन चार पाँच, देखिए दोबारा से गिन लीजिए, टोटल संख्या छः है, कितनी है देखिए यहाँ पर एक संख्या हो गई, दूसरी, तीसरी, चौथी, ये पांचवी, ये टोटल पांच संख्याएं हैं। कितनी संख्याएं हैं, पांच। तो आप बट्टे में पांच लगा देंगे। ये फॉर्मूला होता है पदों का योगफल बट्टे पदों की संख्या बराबर होता है समांतर माध्य। समांतर माध्य दिया हमें नौ, तो आप इसे हल करेंगे तो आप x की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो देखिए पाँच का जब भाग करेंगे या पाँच इसमें से कॉमन ले लेंगे ऊपर वाली संख्या में से, और नीचे पाँच है तो कट जाएगा, तो आपकी जो संख्या बचेगी वो x प्लस पाँच बचेगी बराबर नौ। या ऐसे कह लीजिए पाँच का भाग इसमें भी देना है और इसमें भी देना है, तो ये पांचवा कट रहा है देखिए, और लेफ्ट वाली संख्या पाँच से पाँच कट जाएगी तो एक्स बचेगी केवल, तो वो संख्या मैंने यहाँ लिख दी है। पाँच प्लस का है, राइट हैंड में ले जाएंगे तो ये माइनस का हो जाएगा, तो जब माइनस का होगा तो नौ में से पाँच गया तो जैसे इसे पक्षांतर करेंगे तो ये माइनस का हो जाएगा ना, तो आप घटा दीजिए, ये बचेगा चार। अब x की वैल्यू आप चार लगा दीजिए, क्या पूछ रहा है ये, अंतिम तीन प्रेक्षणों का माध्य होगा। अंतिम तीन, एक दो तीन। <clears throat> अगर तीनों को लगा दीजिए, या तो आप सिंपली वही तरीका है, पदों का योग बटे पदों की संख्या, तो अगर इन्हीं को जोड़ते बिना मान लगाए, एक्स का मान बाद में लगा लेंगे, तो देखिए एक एक्स, दो एक्स, तीन एक्स, तो तीन एक्स आपने लिख दिया यहाँ पर, और प्लस दस और सात सत्रह, सत्रह पाँच होता है आपका बाईस बट्टे तीन, क्योंकि ये तीन है। इसका मान आपको निकालना है। एक्स की वैल्यू कितनी निकाली हमने, पाँच, तो पाँच तिया ये पंद्रह हो जाएगा, प्लस बाईस बट्टे तीन। अब इन दोनों को जोड़ दीजिए आप, कितना होता है, ये आपका हो जाएगा सैंतीस बट्टे तीन। पंद्रह और बाईस आपका, जैसे दो और पाँच होता है सात, और दो और एक तीन, तो ये हो गया सैंतीस बटे तीन। अब तीन का भाग सैंतीस में करेंगे तो देखिए तीन एकम तीन, सात बचा, और सात में जब तीन का भाग देंगे तो तीन दूनी छः, एक बचेगा, तो उसे एक बटे तीन लिख देंगे। देखिए हमने जो x की वैल्यू निकाली थी वो चार निकाली थी, तो हमने यहाँ वैल्यू पुट कर दी है आपकी पाँच, तो ये गलती हो रही है हमसे। आप यहाँ चार लगानी चाहती है, बारह हो जाएगा ये इस जगह पर, ये यहाँ पर हम कर देते हैं आपका चातिया बारह, बारह और बाईस जोड़ेंगे कितना बनेगा आपका, ये आपका गलत हो गया, आपका बनता है मान लीजिए दो और दो होता है चार, और दो और एक तीन बट्टे तीन। अब ये आपका आंसर नहीं होगा, ये थोड़ा गलत हो गया, आप इसे चेक सही कर लेंगे। एक्स की वैल्यू हमसे यहाँ गलत लग गई, इसके लिए माफ़ी जाएंगे हम। अब तीन का भाग करेंगे चौंतीस में, तीन एकम तीन और तीन एकम तीन, चार में से तीन गया तो एक, तो ग्यारह सही एक बट्टे तीन इसका आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर देखिए आपको ये सी में मिल रहा है, ग्यारह सही एक बटे तीन। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। यदि किसी चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समकोण पर समद्विभाजित करते हैं तो यह है। तो देखिए एक चतुर्भुज है जिसके विकर्ण एक दूसरे को समकोण पर समद्विभाजित करते हैं। जैसे एक आपका होता है समचतुर्भुज, और समचतुर्भुज की प्रॉपर्टी क्या होती है मैं आपको बता दे रहा हूँ कि इसके चारों भुजाएँ बराबर होती हैं और जब इनके विकर्ण को मिलाया जाता है तो ये एक दूसरे को नब्बे अंश के कोण पर समद्विभाजित करते हैं। तो इसमें देखिए दिया हुआ समचतुर्भुज जहाँ भी वो आपका आंसर सही हो जाएगा। कार्तीय तल में बिंदु माइनस दो और माइनस तीन उसके किस पाद में स्थित हैं? इस तरह से प्रश्न आपको मिल जाए देखने को तो मैं आपको पूरा डायग्राम बता देता हूँ किस तरह से करना है। ये होता आपका प्रथम, ये होता आपका द्वितीय, ये होता आपका तृतीय और ये होता आपका चतुर्थ। अब मैं आपको समझा दूँ, पहले वाले में अगर कोई संख्या आती है तो दोनों प्लस की संख्या होगी तभी वो पहले वाले में आता है। जैसे तीन कौमा दो है, इसमें कोई चिन्ह ना हो तो प्लस का चिन्ह माना जाता है। तो आप ये मानिए कि दोनों संख्या प्लस की हैं तो पहले चतुर्थांश में आ जाएँगी। मैंने तीन कौमा दो लिया है, इसका मतलब ये नहीं कि आप कोई भी संख्या हो सकती है, लेकिन मेरा कहने का मतलब है दोनों संख्या प्लस की हैं। अच्छा, अब आते दूसरे क्वाड्रेंट में। जब दूसरे में आता है तो पहली संख्या माइनस की होगी और दूसरी होगी प्लस की, और तीसरे में दोनों माइनस माइनस की आती हैं, और चौथे में जो आती हैं वो आती है आपकी पहली संख्या प्लस की और दूसरी माइनस की। इस चीज़ को आप याद कर लीजिए, इसी से आप निकाल सकते हैं दोनों संख्या किसकी है, ये माइनस की है, दोनों संख्या माइनस की है तो कौन से पहुंच गई, थर्ड क्वाड्रेंट में पहुंच गई, तृतीय चतुर्थांश में, यानी तृतीय पाद में बोल सकते हैं या चतुर्थांश में बोल सकते हैं, जिस तरह से पूछना चाहिए वो वैसे। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने, एक व्यक्ति अपनी यात्रा का दो पांचवा भाग, यानी मान लीजिए यात्रा टोटल एक्स की है तो वो ट्रेन के द्वारा जो चलता है वो चलता है अपनी यात्रा का दो पांचवा भाग ट्रेन से, दो बट्टे पाँच एक्स, ये ट्रेन से चलता है। एक तिहाई बस द्वारा चलता है, तो एक तिहाई का मतलब एक बट्टे तीन एक्स बस के द्वारा चलेगा, और एक चौथाई कार के द्वारा, तो एक बटे चार एक्स ये कार के द्वारा चलेगा। शेष तीन किलोमीटर की दूरी पैदल चलता है। अब शेष दूरी कितनी बची वो बराबर तीन के रखनी है आपको, तो मान लीजिए इन सबको जोड़ लीजिए और एक्स में से घटा दीजिए, तो ये आपकी बचेगी शेष दूरी।
यानी कि ये आपकी ट्रेन से चली, ये बस के द्वारा और ये कार के द्वारा, और शेष बची तो उसे एक्स में से घटा देंगे, इसे निकाल लेंगे, ये एक्स के, ये बराबर किसके रहेगी, तीन के रहेगी। ये समीकरण बन गया आपका। अब इसे हल करेंगे तो कितना आएगा देखिए, थोड़ा सा छोटा छोटा लिख लें इसे अच्छे समझ में आ जाए आपके ना। तो x माइनस दो पांचवा भाग ट्रेन के द्वारा, तो दो बट्टे पाँच एक्स, फिर आपका है कितना है, एक तिहाई बस के द्वारा और एक चौथाई कार के द्वारा, बराबर कितना आना चाहिए, तीन के। इसका एलसीएम लेंगे तो आएगा आपका कितना, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह चौका साठ, साठ एलसीएम आएगा। साठ आप एलसीएम ले लीजिए, इसे हल कर लीजिए। तो एक्स तो हमने सब में से ले लिया बाहर और साठ हमने ले लिया यहाँ पर एलसीएम। तो बारह पाँच साठ, बारह दूनी चौबीस यहाँ आ जाएगा, और बीस तिया साठ तो बीस ऊपर यही आ जाएगा यहाँ पर। तो तीसरी संख्या जो बनेगी बीस और चार का भाग देंगे साठ में तो जाएगा पंद्रह चौका साठ, तो पंद्रह आ जाएगा यहाँ पर। अब इन सबको जोड़ लीजिए तो देखिए चौबीस और बीस होता है आपका चवालीस, चवालीस और दस चौवन, चौवन और पाँच होता है आपका उनसठ। तो ये आपका बन जाएगा संख्या एक्स माइनस उनसठ बट्टे साठ एक्स बराबर कितना, तीन के। अब आप इसमें एलसीएम लेकर हल करेंगे तो साठ एकम साठ, साठ में से उनसठ गया तो आपका एक बचेगा, यानी कि ये बचेगा आपका एक्स बटे साठ बचेगा हल करने पर, ये बराबर तीन के है। और छः तीन अठारह यानी एक्स बराबर एक सौ अस्सी हो जाएगा। तो एक्स की वैल्यू आपकी एक सौ अस्सी आ गई। उन्होंने पूछे कुल दूरी, जो कि आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाता है यहाँ पर। अगला प्रश्न है आपके सामने, देखो बहुत सरल प्रश्न है और काफ़ी लोग इसे ट्रिक से कर लेते हैं और कुछ लोग इसे अपना फॉर्मूला ला के कर लेते हैं।
तो ये इसकी वैल्यू उन्होंने पाँच दे रखी है, इसकी वैल्यू पूछी है। सिंपली आप इसके वर्ग में से दो कम कर दीजिए, दो का इसका वर्ग करेंगे तो पच्चीस होता है, इसमें से दो कम कर दीजिए तो आपका बचता है तेईस। ये इसकी ट्रिक है, केवल स्क्वायर के लिए है ये वाली ट्रिक, तो आपका तेईस ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। और अगर फॉर्मूले से करना चाहते हैं तो आप इसका दोनों पक्षों में वर्ग करेंगे तो फॉर्मूले से ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two into A into B बराबर पाँच का वर्ग पच्चीस हो जाएगा। इससे ये कट जाएगा। ये संख्या की वैल्यू पूछिए, ये दो जाके इसमें से घट जाता है, भाई यही ट्रिक है, कुछ नहीं है। निम्न विकल्पों में से कौन सा विकल्प इतने का एक गुणनखंड है? का गुणनखंड है यानी एक गुणनखंड है, तो आप इसमें समझ आएंगे। इसका होल क्यूब खोलेंगे ना तो होता है आपका ए का क्यूब यानी कि एक्स का क्यूब प्लस बी का क्यूब यानी वाई का cube plus three A B यानी थ्री एक्स वाई और ब्रैकेट के अंदर एक्स प्लस वाई और माइनस एक्स क्यूब और प्लस वाई क्यूब, ये ब्रैकेट में है, इस ब्रैकेट को हटाएंगे तो आपका क्या होगा, ये माइनस दोनों पर लग जाएगा, माइनस का एक्स क्यूब माइनस का वाई क्यूब। आप देख रहे होंगे ये दोनों कट जाएंगे ऐसे, बचा आपके पास ये, तो ये फैक्टर है इसके थ्री एक्स वाई और एक्स प्लस वाई। इसमें कहीं मैच कर रहा हो तो आप देख सकते हैं थ्री एक्स वाई मैच कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, एक एन भुजा वाले बहुभुज के किसी शीर्ष से खींचे गए विकल्प विकर्णों की संख्या। अब देखिए सिंपली मैं आपको बता दूं कि किसी बहुभुज में कुल विकर्णों की जो संख्या होती है वो आप निकाल सकते हैं N C two minus N, ये होता है इसका फार्मूला। लेकिन इन्होंने पूछा क्या है, किसी एक शीर्ष से, पूछने की भाषा देखिए प्रश्न की, क्योंकि प्रश्न आप जब घुमाने के लिए कुछ शब्द ऐसे रख देते हैं कि बहुभुज के किसी शीर्ष से, किसी शीर्ष से मतलब जैसे आपका मान लीजिए इस तरह से कोई एक पंचभुज है तो कह देगा कि इस शीर्ष से कितने विकर्ण खींचेंगे, तो इस शीर्ष से देखो एक ऐसे खींच जाएगा और एक इस तरह से खींच जाएगा, बस दो ही विकर्ण खींचेंगे। तो पांच भुजा वाला है और इसमें दो विकर्ण आ रहे हैं, तो पांच में से तीन गए तभी तो दो बच रहे हैं। तो इसका जो फॉर्मूला आता है आपका हल करके, जो मैंने बताया आपको N C two minus N, जब इसे आप हल करेंगे तो आपका जो बनेगा, मैं इसको डिटेल में बता देता हूँ आपको। तो इसको जब खोलते हैं हम तो बनेगा आपका एन एन माइनस वन बट्टे फैक्टोरियल दो।
फैक्टोरियल दो का मान दो होता है तो आप इसे दो भी लिख सकते हैं, माइनस एन। ये कुल विकर्णों की संख्या का फॉर्मूला है। हमें इसमें कितनी भुजा है, एन भुजा है, तो एन का भाग कर देंगे तो आपका ये किसी विशेष चीज से निकल आता है। तो जब एन का भाग करेंगे तो पूरे में भाग करेंगे तो यहाँ से भी एन हट जाएगा, यहाँ से भी एन हट जाएगा, तो यहाँ एक बचेगा। तो ये बचेगा आपका कितना, तो इस तरह से जब हल करेंगे तो ये आपका बचेगा n minus one upon two minus one. इसका एलसीएम आप ले लेंगे तो दो आएगा, ये एन माइनस वन और माइनस टू, फाइनली जो आएगा n minus three upon two. लेकिन जो व्यंजक है आपका वो ये माना गया एन माइनस थ्री, ये दो इस तरह से हटा दिया जाता है। जैसे मान लीजिए कि जो विकर्ण है उसमें किसी एक सिरे से, जैसे मान लीजिए मैंने एक चतुर्भुज है ये वाला, इसमें विकर्ण जो है मान लीजिए एक इधर से खींच लिया और एक इधर से भी, क्रमचय संचय में एक ही चीज़ दो बार काउंट हो जाती है ना, इसलिए उसे इसे आधा कर दिया गया है। तो आप समझिए यहाँ पे ये दो नहीं है, तो आपका केवल इसके लिए एक फार्मूला जनरल बनता है, वो एन माइनस तीन बनता है। आप इसे ट्राई कर सकते हैं ट्राइंगल पे, ट्राइंगल में कितने विकर्ण होते हैं, तो इसमें भुजाओं की संख्या होती है तीन और इसमें से तीन ही कम कर देंगे तो जीरो, तो इसमें कोई विकर्ण होता ही नहीं, ये बात सही है। इसी प्रकार से आप चतुर्भुज, आपका कोई मान लीजिए चतुर्भुज है, उसमें चार भुजाएं होती हैं, तो एन की चार लगा देंगे और उसमें से तीन कम कर देंगे, जैसे एन की वैल्यू चार माइनस तीन तो बराबर एक। तो आप देख रहे होंगे तो एक शीर्ष से खींचा गया विकर्ण की संख्या एक, एक ही मिलेगी हमें इसमें। और इसी की जगह मान लीजिए हम पंचभुज ले लें, जैसे एक दो एक दो तीन और ये चार पाँच, ये पंचभुज हमने बना लिया ऐसे। और इसमें किसी शीर्ष को लेकर मान लीजिए यहाँ से बनाएंगे तो एक विकर्ण ये मिलेगा, एक ही मिलेगा, तो एन की वैल्यू वहाँ लाएंगे हम पाँच और तीन ये घटा दिया तो कितना बचेगा दो। तो एक शीर्ष से हम दो विकर्ण खींच पा रहे हैं देखिए। तो ये आपका जनरल फॉर्मूला बन जाएगा इस तरह से कि एन एक, एन भुजा वाले बहुभुज के किसी शीर्ष से, किसी एक शीर्ष से खींचे गए विकर्णों की संख्या का व्यंजक होता है वो एन माइनस तीन होता है। आप इसे अच्छे से याद कर लीजिए। बाद बाकी बहुभुज में कितने विकर्ण होते हैं, तो बहुभुज में कुल विकर्णों की संख्या जो होती है वो आपको मैंने बता दी, एन माइनस तीन बट्टे दो और इसके बाहर भी एन आपको लगाना पड़ेगा। ये उसका जनरल फॉर्मूला है। या आप directly N C two minus N ये यूज कर सकते हैं, ये दोनों ही वैल्यू बराबर आती है इनकी। और एक और मैं आपको बता दूं कि एन भुजा वाले बहुभुज के अंतःकोणों का योगफल कितना होता है, तो उसके लिए फॉर्मूला होता है two N minus four, two N minus four N समकोण, समकोण का मतलब नब्बे अंश होता है। तो बहुभुज के अंतःकोणों का योगफल का फॉर्मूला ये बन गया आपका two n minus four into नब्बे, नब्बे का मतलब समकोण। और अंतःकोण का जैसे मान पूछता है प्रत्येक अंतःकोण कितने अंश का होगा सम बहुभुज में, तो आप इसमें एन का डिवाइड कर देंगे, जो आपका फॉर्मूला बन जाएगा टू एन माइनस फोर बट्टे एन समकोण। समकोण का मतलब होता है नब्बे अंश। ये बहुभुज का प्रत्येक अंतःकोण का फॉर्मूला है, आप इसे याद कर सकते हैं, इस पर प्रश्न बनाए जा सकते हैं, आप इसे अच्छे से देख लीजिए। अगला प्रश्न आपके सामने, किसी वस्तु का अंकित मूल्य पाँच सौ रुपये है, दुकानदार पाँच परसेंट की छूट देता है और फिर भी पच्चीस परसेंट लाभ कमाता है, वस्तु का लागत मूल्य कितना होगा? तो देखिए आपको यहाँ समझने वाली बात क्या है, दुकानदार पाँच परसेंट की छूट देता है, किस पर देगा? पाँच सौ रुपये पर। तो मान लीजिए पाँच सौ रुपये पर छूट दे रहा है तो कितना रहेगा? पिचानवे परसेंट रहेगा। कितना रहेगा फिर? पिचानवे परसेंट रह गया ना, यानी कि पाँच सौ पे पाँच परसेंट छूट देने के बाद पाँच सौ का पिचानवे परसेंट उसके लिए विक्रय मूल्य के रूप में आएगा, जो कि उसको पच्चीस परसेंट लाभ देता है। आपको यहाँ एक चीज़ समझनी पड़ेगी, पाँच परसेंट छूट दे रहा है पाँच सौ रुपये पर, तो पचानवे बचा, तो आप यहाँ पचान पाँच सौ का पचानवे परसेंट लिख लीजिए, पाँच सौ गुणा पचानवे बट्टे सौ, ये पचानवे परसेंट हो गया जिस पे हमें बेचनी है वस्तु, क्योंकि पाँच परसेंट छूट दे दी तो पचानवे परसेंट पे हम बेच रहे हैं इसे, लेकिन जितने रुपए में बेच रहे हैं उस पर हमें पच्चीस परसेंट लाभ हो रहा है। इट मीन्स हंड्रेड परसेंट अपना लागत और पच्चीस परसेंट आपका लाभ, टोटल आपका जो बन रहा है वो एक सौ पच्चीस हो रहा है। कितना हो रहा है? एक सौ पच्चीस परसेंट हो रहा है। तो आप यहाँ एक चीज़ समझ लीजिए कि हमारा जो लागत मूल्य है वो हमारी एक्स हमने मान ली, क्या मान ली? एक्स। इसका एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस परसेंट है ये, एक तरह से ये मान के चलिए आप, तभी तो हमें पच्चीस परसेंट फायदा मिलेगा। तो आप देख रहे होंगे यहाँ आप सौ से सौ काट सकते हैं और इसको काटेंगे सौ बार पाँच से, और पाँच से इसे काटेंगे तो ये पच्चीस बार कट जाएगा। अब आप पाँच से काटेंगे इसे तो पाँच बार और पाँच से इसे काटेंगे तो उन्नीस बार। तो अब आप देख रहे होंगे पाँच से अगर सौ को काट देंगे तो बीस पच्चीस सौ और उन्नीस और बीस बचा और इधर एक्स बचा। इट मीन्स आप लिख सकते हैं कि एक्स बराबर उन्नीस दूनी अड़तीस, यानी कि तीन सौ अस्सी रुपये वस्तु की लागत है। तो ये आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
अगला प्रश्न आपके सामने है, राधिका ने दो लाख पचास हजार रुपये में एक कार खरीदी, अगले वर्ष उसकी कीमत दस परसेंट गिर गई, पुनः अगले वर्ष इसकी कीमत बारह परसेंट गिर गई। अब देख रहे हैं यहाँ पर ये ऐसे प्रश्न अक्सर आते हैं, मैं इस पर आपको फॉर्मूला बताऊंगा जिस पे काफ़ी प्रश्न आप हल कर सकते हैं। अगर यहाँ पर ये कमी हो रही है दोनों जगह, देख रहे हैं ना, तो इसके लिए फॉर्मूला होता है, जैसे आपका ए बी में बता देना आपको, जैसे A plus B minus A B upon hundred, ये इसका फॉर्मूला है। जब कमी हो रही है, देखिए उसकी कीमत गिर गई, कीमत और गिर गई, तो गिरने के लिए यहाँ माइनस लिया गया है, और यहाँ अगर वृद्धि की बात की जाती तो ये फिर यहाँ पे प्लस बन जाता चिन्ह। बस इस, इस बात का आपको ध्यान रखना है यहाँ पर। तो इन्होंने पूछा है कार की कीमत में संपूर्ण घटने का प्रतिशत क्या है, तो मान लीजिए आपका दस परसेंट ए की वैल्यू हो गई और बी की वैल्यू बारह परसेंट हो गई, तो आपने यहाँ पर बारह लिख लिया, माइनस दस गुणा बारह बट्टे सौ, तो आप एक जीरो से एक जीरो काट देंगे और दस का भाग बारह में देंगे तो वन पॉइंट टू आएगा और ये बनेगा आपका बाईस, और बाईस में से जब वन, वन पॉइंट टू घटाएंगे तो आपका बीस पॉइंट आठ आएगा। इतने परसेंट उसमें कुल गिरावट आएगी। गिरावट का मतलब इतने परसेंट उसका रेट कम हो जाएगा। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। इस प्रश्न को आप अपने तरीके से भी कर सकते हैं कि इसमें से दस परसेंट पहले घटाइए और फिर जो बचे उसमें से बारह परसेंट और घटा दीजिए, जितना बचे उसे टोटल कितना आ गया वो आप लगा लीजिए। अब आप देख रहे होंगे बहुत सरल प्रश्न है, ऐसे प्रश्न आपकी परीक्षाओं में बन जाते हैं तो इसे आप हल करने में ज़्यादा देर नहीं लगा पाएंगे, क्योंकि ये आप समझ रहे हैं। सबसे पहले आप यहाँ से शुरुआत कर दीजिए। एक सौ चवालीस का वर्गमूल जो होता है वो होता है बारह, इसे हटा करके आप यहाँ बारह लिख लेंगे ऐसे, और बावन और बारह आप जानते हैं चौंसठ होता है, चौंसठ का वर्गमूल होता है कितना, आठ। तो अब ये पूरा खत्म हो गया, अब आपका आ गया आठ। जब दो सौ अड़तालीस में आठ जोड़ेंगे तो दो सौ छप्पन हो गया, और दो सौ छप्पन जो होता है इसका जो वर्गमूल होगा वो होता है आपका सोलह, दो सौ छप्पन का सोलह। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ओरली आप इसे हल कर पाएंगे, कोई ज़्यादा टिपिकल प्रश्न नहीं है। माना दिशाओं को इस प्रकार घुमाया जाता है कि जहां दक्षिण पूर्व दिशा है, अब देखिए दिशाओं से संबंधित आपका प्रश्न है, तो ये आपकी जगह होती है पूरब, ये होती है पश्चिम, ये होती है उत्तर, ये होती है दक्षिण। अब यहाँ बात की है दक्षिण पूर्व, तो देखिए आपका पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, दक्षिण दिशा ये है, और पूर्व दिशा ये है। इसके ठीक बीचों बीच में जो होती है 45 एंगल पे, उसे दक्षिण पूर्व कहते हैं। क्या बोलते हैं? दक्षिण पूर्व दिशा है, वहां उत्तर दिशा प्रदर्शित की गई है। अब ऐसे रियलिटी में आप देखेंगे उत्तर दिशा आपकी कहाँ पे है? यहाँ पे है, लेकिन इसको यहाँ शो न करके वो इस जगह पर शो किया गया है। कितने अंश घूम गई? ये आपका नब्बे और ये पैंतालीस, टोटल आपका कितना हुआ? एक सौ पैंतीस अंश। अब 135 अंश इसको दिशाओं को सभी को घुमा दीजिए, जिसका मान पूछा उसे निकाल लीजिए। जैसे उन्होंने पूछा है पश्चिम दिशा किधर दर्शाई जाएगी, पश्चिम दिशा आपकी ये है, इसे आप 135 घुमाएंगे तो ये बैठेगी आपकी। इसको क्या कहेंगे रियलिटी में? ये आपका पूरब है, ये उत्तर है। उत्तर पूर्व कहीं दिया हो तो उस पर आप टिक कर देंगे, उत्तर इधर है और पूर्व इधर है, दोनों के बीचों बीच में जो होगी उत्तर पूर्व कहलाएगी ये। तो आप समझ गए होंगे उत्तर पूर्व इसका आंसर सी है। अगला प्रश्न, किसी संख्या का 16% जब 21 से जोड़ा जाए तो संख्या स्वयं प्राप्त होती है। तो मान लीजिए संख्या आपकी x है, x का 16% इस तरह से निकालेंगे आप, 21 में जोड़ देंगे इसे तो बराबर आपका जो है वो संख्या के बराबर मिलती है। संख्या हमने x मानी तो x रख ली, ये एक समीकरण बन गया। आप इसे हल करके निकाल सकते हैं इसकी वैल्यू, नहीं तो हम बता देते हैं आपको। इसका मान लीजिए हमने लिया एलसीएम 100, ये आपका सोलह एक्स यूँ कितना रहेगा। अब 21 में 100 का गुणा करेंगे तो इक्कीस डबल जीरो बन जाएगा, बराबर आपका क्या है यहाँ पर एक्स है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे इसे तो ये 100 यहाँ से हट करके यहाँ गुणा में आ जाएगा। अब आप देख रहे होंगे कि सोलह एक्स को सौ एक्स में से घटा देंगे तो कितना बचेगा, चौरासी एक्स बराबर इक्कीस सौ। अब चौरासी का भाग इक्कीस सौ में आपको करना है, वो संख्या आपको मिल जाएगी। तो x बराबर आपका आएगा इक्कीस सौ बट्टे चौरासी। तो आप जब इसे हल करेंगे तो इसका आंसर आएगा पच्चीस। देखिए ये पच्चीस बार कटेगा इससे, तो आपका जो आंसर आ जाएगा बी। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। किसी पांच सदस्यों वाले परिवार की औसत आयु बीस वर्ष है। देखिए एक इस प्रश्न में थोड़ी कमी दे रखी है, मैं उसे आपको पहले बता दे रहा हूँ। कभी-कभी ऐसे प्रश्नों को देख करके बच्चे अटक जाते हैं। जैसे उस जब उससे छोटा सदस्य पैदा होता है, सबसे छोटा छोटा सदस्य उन्होंने दस वर्ष का बताया है यहाँ पर, सबसे छोटा सदस्य दस वर्ष का है और उससे छोटा सदस्य पैदा होता है, यानी टोटल सदस्य छः हो जाएंगे। जबकि यहाँ जो सही लैंग्वेज है वो ये है, जब सबसे छोटा, उससे नहीं, जब सबसे छोटा सदस्य पैदा हुआ तो उस समय औसत आ, क्या रही थी उनकी। तो देखिए ये आपका जो है ना दस वर्ष, ये आप सिंपली सी बात समझिए इसमें कि पांच सदस्य हैं, प्रत्येक सदस्य की औसत आयु कितनी है, बीस है। एक, दो, तीन, चार और पांचवा सदस्य, ठीक। ये सभी मान लीजिए हमने बीस बीस वर्ष के हैं। और रियलिटी में देखा गया कि सबसे छोटा वाला है वो दस साल का है। जब इसका जन्म हुआ होगा तो कितने वर्ष पहले की बात होगी, सिंपल सी बात है, दस साल पहले की बात होगी। तो दस साल कम हो जाएंगी प्रत्येक में से, ये बीस साल जो औसत दी गई है वो सबकी दस साल कम हो जाएगी। ये मान लीजिए सबसे छोटा वाला यहाँ पे है तो दस साल अगर मान लो इसकी उम्र है, दस वर्ष पहले बात करेंगे तो उसकी उम्र जीरो हो जाएगी। तो आप अगर औसत निकालेंगे तो आपके पास बीस वर्ष औसत थी, दस वर्ष इसमें से कम कर लेंगे डायरेक्टली तो आपका बचेगा दस वर्ष, तो दस वर्ष इसमें आंसर आ जाएगा, आपका आंसर ए सही हो जाएगा इसमें। आपको समझ में ना आया हो तो एक बार फिर से बता दूं मैं आपको, पांच सदस्यों की औसत आयु बीस वर्ष है, परिवार के सबसे छोटे सदस्य की उम्र कितनी है, दस वर्ष है। और यदि ये कहा जाए कि सबसे छोटा जो है वो दस वर्ष का है, तो जिसका जब जन्म हुआ होगा उस समय औसत निकाला जाता तो कितना बैठता, तो हमें दस वर्ष पहले जाना पड़ेगा। तो जो हमारे पांच सदस्य हैं, पांचों सदस्यों की दस दस साल कम हो जाएगी, यानी कि आपका ये मानिए दस पन्ना पचास, यानी टोटल पचास वर्ष आयु कम हो जाएगी। और अभी इस समय कितनी बैठ रही है, पांच सदस्यों की बीस के हिसाब से लगाएंगे तो सौ बैठ रही है हमारी, और सौ में से ये पचास कम कर देंगे तो आपकी टोटल बचेगी कितनी, पचास वर्ष बैठेगी। उस समय भी पांच ही कैंडिडेट होंगे, क्योंकि एक तुरंत आपका जो है सबसे छोटा था वो जन्म लिया था, उसकी उम्र जीरो है, इसलिए उस सहित पाँच हो गई। और पचास में जब पाँच का भाग करेंगे तो आपका आएगा कितना, दस वर्ष। आशा करता हूँ प्रश्न समझ में आ गया हो, ना आया हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं दोबारा से फिर बता दूंगा इसको डिटेल में। यदि एक वृत्त की परिधि फोर पाई से आठ पाई बढ़ाई जाती है तो उसका क्षेत्रफल होगा।
तो परिधि का जो सूत्र होता है वो टू पाई आर होता है, और इसकी वैल्यू मान ली हम पहले फोर पाई ले लेते हैं। कितनी ले लेते हैं? फोर पाई। अगर पाई से पाई आप काट देंगे तो आर की वैल्यू आपकी यहाँ दो निकल आएगी। और दूसरी कंडीशन में रखेंगे इसे टू पाई आर बराबर एट पाई, तो पाई से पाई काट देंगे आप यहाँ पर, तो आर बराबर यहाँ पे कितनी आ जाएगी? चार आ जाएगी। सिंपल सी बात, आप डिटेल में करेंगे तो आप समझ जाएंगे जो वृत्त का क्षेत्रफल है वो आर स्क्वायर पे डिपेंड करता है। यहाँ देख रहे हैं इसकी दुगुनी त्रिज्या यहाँ पे है, तो और दो का वर्ग करेंगे तो चार आएगा, तो चार गुना होगा। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। और यदि आपको ऐसे समझ में ना आए तो आप दूसरे तरीके से कर सकते हैं। जब आपके आर की वैल्यू कितनी आ गई, दो आ गई, तो इसका क्षेत्रफल निकालेंगे पाई आर स्क्वायर से, और दूसरी वाली कितनी आई थी आपकी आर बराबर चार आई थी, इससे निकालेंगे पाई आर स्क्वायर और इसका इसमें कर देंगे भाग। तो आप भाग करेंगे तो देखिए जैसे इस वाले से हमने जो चार निकाली उसका निकालेंगे तो पाई आर की वैल्यू कितनी है चार स्क्वायर, और दूसरी वाली कितनी है दो, तो पाई से पाई काट देंगे और ये होगा आपका चार चौक सोलह और ये दो दूनी चार, भाग करेंगे तो चार ही आएगा। कैसे भी कर लीजिए आंसर वही आएगा, सॉल्यूशन सही होना चाहिए बस आपका। यदि प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का माध्य पंद्रह है तो एन का मान है। तो प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का माध्य जो होता है उसका फॉर्मूला आप जानते हैं, वो होता है आपका एन प्लस वन बटे दो। ये इसका फॉर्मूला होता है एन प्लस वन बटे दो, प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का औसत का फॉर्मूला। और ये आपको दिया कितना उन्होंने, पंद्रह दिया है। अब इसमें क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे तो एन प्लस वन बराबर आएगा पंद्रह दूनी तीस, एक को इधर ले जाएंगे तो माइनस हो जाएगा तो उनतीस बचेगा। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। कोण ज्ञात कीजिए जो अपने कोट पूरक के बराबर है। कोट पूरक कोण क्या होता है मैं आपको बता दे रहा हूं। वे कोण जिनका योगफल नब्बे अंश हो कोट कोट पूरक कहलाते हैं। केवल और केवल एक कोण ऐसा है पैंतालीस अंश जो कि अपने कोट पूरक कोण के बराबर होता है, यानी कि पैंतालीस और पैंतालीस नब्बे होता है ना, तभी तो आपका कोट पूरक कोण बनेगा। तो ये दोनों आपस में बराबर हैं, इसलिए इसे कह देते हैं कि पैंतालीस अंश इसमें सही होगा। अगला प्रश्न आप देख रहे हैं, इसमें थोड़ा कैलकुलेशन थोड़ी लंबी लंबी रहेगी तो मैं आपको इसे हिंट दे देता हूँ, आप इसे हल करके देख लीजिएगा। इसमें कुछ नहीं करना आपको, इसमें आप हर का परिमेयकरण करेंगे तो यहाँ जो चिन्ह दिया आपको माइनस करके, इसे आप प्लस करके ऊपर नीचे गुणा कर लेंगे। फॉर एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता दूँ, देखो तीन प्लस अंडर सात और ऊपर गुणा करेंगे इसमें सॉरी तीन प्लस चार अंडर सात, और यही संख्या नीचे रहेगी हर में। पहले तो आप इस संख्या को लिखेंगे तीन माइनस चार रूट सात और दूसरे ब्रैकेट में तीन माइनस की हम प्लस करके कर रहे हैं ऊपर नीचे गुणा चार रूट सात। अब देखिए आप इसमें हल करेंगे ए माइनस बी और ए प्लस बी, तो आपका हर में बनेगा तीन तिया नौ और माइनस चार चौक सोलह, सोलह का गुणा सात में सोलह सत्ते एक सौ बारह। ये तो आप इतना कर लेंगे और ऊपर वाली संख्या का गुणा कर लेंगे इसमें, फिर इसमें करेंगे तो आप देखिए ऐसे तीन तिया नौ होता है और तीन का इसमें करेंगे तीन चौक बारह अंडर सात और सात का तीन में करेंगे तो ये होगा आपका तीन अंडर के अंदर सात प्लस सात का अंडर का और इसमें गुणा करेंगे इसका अंडर सात से केवल, तो आप देखेंगे इसमें कितना आ जाएगा सात चौक अट्ठाईस। अब आप देख रहे होंगे इसमें ये देखो बारह अंडर के साथ हैं और ये तीन अंडर के साथ हैं, बारह और तीन कितने होते हैं पंद्रह हो जाते हैं और ये हो जाएगा आपका अट्ठाईस और नौ सैंतीस, तो ये आपका बनेगा सैंतीस प्लस पंद्रह अंडर सात बट्टे नौ माइनस एक सौ बारह। तो नौ में से अगर एक सौ बारह घटाएंगे तो माइनस का एक सौ तीन बचेगा आपका ये। अब आप समझिए ये संख्या जो बराबर है वो सी प्लस डी अंडर सात के बराबर है, तो जब इसे तोड़ देंगे दो जगह तो ये जो वैल्यू होगी आपकी इतनी, ये आपकी सी के बराबर हो जाएगी। उसके बाद ये वाली जो वैल्यू होगी इतनी, ये आपकी डी के बराबर हो जाएगी। और सी प्लस डी पूछा है आपको, तो एलसीएम में तो ए माइनस एक सौ तीन ही रहेगा, सैंतीस सौ पंद्रह कितना होगा बस उसे जोड़ दीजिए। सैंतीस सौ पंद्रह जो होता है आपका सात और पाँच होता है आपका बारह, हासिल लाई एक, तीन और एक चार एक हासिल का है पाँच बट्टे एक सौ तीन नीचे माइनस का, तो बावन माइनस का एक सौ तीन, ये आपका मिल जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न आप देख रहे होंगे ए प्लस बी और ए माइनस बी, उस पर एक उन्होंने प्रश्न बना दिया है और इसका फॉर्मूला जो होता है वो A square minus B square होता है। तो आप इसे जब हल करेंगे तो अंडर सात का होल स्क्वायर माइनस अंडर छः का होल स्क्वायर प्लस के दो सौ, तो ये तो आपका सात बनेगा, ये छः बनेगा, प्लस के दो सौ, सात में से छः गया तो एक और दो सौ में एक को जोड़ेंगे दो सौ एक, आंसर देख लीजिए आपका ए मिल गया। संख्याओं इतने में सबसे छोटी संख्या क्या होगी? सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये अंडर दो है, इसे हम लिख सकते हैं दो की घात एक बटे दो, और दूसरा तरीका इसका रहेगा दो की घात, मान लीजिए हमने यहाँ लगाया छः और ऊपर एक बटे बारह, तो अगर इसे हल करेंगे तो एक बटे दो ही रहेगी। छः से इसे आप काटेंगे तो दो बार तो इतना ही रहेगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। लेकिन हमने एक बटे बारह क्यों बनाया है? क्योंकि हमें छोटी और बड़ी संख्या की जो कंपैरिजन करनी होती है तो उसके आधार बराबर हों या घात बराबर हों तभी हम कंपैरिजन कर पाएंगे। तो हम देख रहे हैं एक बट्टे दो, एक बट्टे तीन, एक बट्टे चार, एक बट्टे छः, ये जो ऊपर घातांक है इनको हम लासा लेकर के ले रहे हैं तो एक बट्टे बारह बैठ रही है, तो हमें एक बट्टे बारह सब में बनाएंगे। इसी प्रकार से चार की घात एक बट्टे तीन है, देखिए यहाँ पर, तो हम जब इसे ये चार की घात बनाएं कितनी, एक बट्टे बारह बनाना चाहते हैं तो क्या करेंगे, चार की घात चार और एक बट्टे बारह, तो चार से जब इसे काटेंगे तो चार तिया बारह, तीन बार कटेगा, तीन ही थी यहाँ पर, तो ऐसे करके आप इसे हल करेंगे और जब हल करेंगे तो कितना बैठेगा देखिए, चार का जब चार बार गुणा करेंगे तो कितना आएगा ये, चार चौक सोलह और सोलह का वर्ग करेंगे दो सौ छप्पन होता है, तो ये आएगा आपका दो सौ छप्पन की घात एक बट्टे बारह। इसी प्रकार से दो की घात छः का मतलब होता है दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस दूनी चौंसठ, तो ये आएगा आपका चौंसठ की घात एक बट्टे बारह। सबसे छोटी संख्या पूछ रहा है ना, अब आइए इस पर पाँच पर, पाँच की घात कितनी है, एक बटे चार है। इसको आप पाँच की घात एक बट्टे बारह करेंगे तो आपको क्यूब करना पड़ेगा और यहाँ एक बट्टे बारह हल करेंगे, तीन से इसको काटेंगे चार बार तो यहाँ चार ही है, तो ये आपका सही रहेगा। और पाँच का क्यूब होता है एक सौ पच्चीस की घात एक बट्टे बारह।
अब आप देख रहे हैं तीन संख्या मैंने आपको हल करके दे दी है, चौथी संख्या बच रही है आपकी तीन ही घात एक बट्टे सोलह, वो एक बट्टे छः, तो इसको हम बारह करेंगे ना तो तीन का स्क्वायर करने पड़ेगा हमें, बाद बाकी ये एक बट्टे आपका बारह हो जाएगा कि दो से काटेंगे बारह को तो छः ही बचेगा, ये बात तो आप समझ रहे होंगे। तो यहाँ हमने एक बट्टे बारह और यहाँ दो लगा दिया, तीन का वर्ग होता है नौ। अब आप देख रहे होंगे नौ, चौंसठ, दो सौ छप्पन, एक सौ पच्चीस, इसमें जो संख्या बड़ी होगी तो वो बड़ी रहेगी और जो छोटी है वो छोटी रहेगी। तो ये तीन की घात दो ये सबसे छोटी आ रही है, तीन की घात दो ओह ऊपर जो है एक बट्टे बारह, यानी कि तीन की घात एक बट्टे छः। समझ में आ गया होगा प्रश्न आपको, ये ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा। इसमें ऐसे प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं, यूपी टेट में अक्सर पूछे जाते हैं। इन प्रश्नों को आप देख लीजिए कि कभी आपको दे देगा परिमेय संख्याओं के रूप में कौन सी छोटी है कौन सी बड़ी है, कभी आपको घातांक के रूप में दे देगा, इस तरह से प्रश्न पूछ लेता है। यदि संख्या इतने में तीन से विभाज्य है तो वाट के स्थान पर क्या सबसे बड़ा अंक होगा। अब बड़ा अंक देखिए आप देख रहे होंगे यहाँ पर, देखिए इसे अगर या तो अंकों के योगफल से कर लीजिए या आप भाग करके देख लीजिए। हम तो अंकों को योगफल करेंगे। देखिए पाँच और एक होता है छः, छः और तीन होता है नौ, और नौ और दो होता है ग्यारह, ग्यारह और चार पंद्रह और एक सोलह, सोलह छः बाईस, ये आपका बाईस बन गया। अब हमें वाट के स्थान पर ऐसा अंक रखना है बड़ी से बड़ा जो तीन से विभाज्य हो। तो देखिए आप देखिए यहाँ बाईस है और तीन धाम होता है तीस, तो हमें यहाँ पर जो अंक लेना है तो बड़े से बड़ा लेना है। तो यहाँ अगर हम आठ देख रहे हैं, आठ का अंतर आ रहा है ना, बाईस जो है इसमें तो भाग चला जाएगा। देखिए मान लो एक जोड़ेंगे तब भी चला जाएगा, एक नहीं दो, चौबीस हो जाएगा, तो तीन का भाग चौबीस में चला जाता है। लेकिन हमें चाहिए संख्या बड़ी से बड़ी, तो हम पहले लेते हैं अंक नौ, नौ रखेंगे तो इकतीस हो जाएगा, इकतीस में भाग तीन का जाएगा नहीं, क्योंकि अंकों के योगफल में यदि तीन का भाग चला जाए तो संख्या में भी तीन का भाग चला जाता है। तो नौ में अगर हम देख रहे हैं तो नहीं हो पा रहा, तो हम आठ लेके देखते हैं, बाईस और आठ तीस होता है, आराम से चला जाएगा दस बार, तो आठ वाला ऑप्शन सही हो जाता है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आप देख रहे होंगे, दो प्राकृतिक संख्याएँ छह अनुपात ग्यारह के अनुपात में हैं, ये इनका लासा चार सौ बासठ है, तो इनका मासा क्या होगा। बहुत अच्छी ट्रिक बताऊँगा मैं, ऐसे प्रश्न कभी पूछे जाएँ, संख्याओं का रेशियो दिया हो, उनका लासा दिया हो, आपसे मासा पूछे तो उसमें कुछ नहीं करना है, आपको भाग करना है इन दोनों अंकों का मल्टीप्लाई करके।
छः गुणा ग्यारह का। तो आप देख रहे होंगे इसमें जब आप भाग करेंगे तो ये आएगा बयालीस। अब देखिए मुझे तो सिंपल सी एक ट्रिक याद है कि जब भी इसमें ग्यारह गुणा करना हो बयालीस में तो आप क्या करेंगे कि चार और दो को जोड़ करके इसके बीच में रख देते हैं। देखिए चार और दो के बीच में जोड़ा मैंने छः रख दिया, तो मुझे मालूम पड़ गया ये ग्यारह से कटेगा तो केवल ये दोनों अंक रह जाएंगे, छः हट जाएगा, चार और दो छः होता है ना, एक ट्रिक है इसकी। ग्यारह का मल्टीप्लाई जहाँ भी करना होता है दो अंकों की संख्याओं में तो उन दोनों अंकों को जोड़ करके बीच में रख देते हैं, चार और दो छः होता है, छः यहाँ रख देंगे, ये ट्रिक है इसकी, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे, आप भी इसे यूज कर सकते हैं जहाँ भी जरूरत आपको पड़े। तो ग्यारह से हमने काटा इसको बयालीस बार, ये तो आपके बात समझ में आ गई होगी। अब छः से भाग करेंगे बयालीस में तो सात बार जाएगा, तो आपका जो आंसर आएगा वो डी ऑप्शन सही आ जाएगा। तो इसका जो आंसर आएगा आपका सात, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, दो भाइयों की आयु का योग तथा अंतर दोनों ही रूट संख्याएं हैं, यदि बड़े की उम्र तेईस वर्ष हो तो छोटे की उम्र क्या होगी? अरे दोनों की संख्या का योग और अंतर दोनों ही रूट संख्याएं हैं। अगर मान लीजिए हम एक की उम्र उन्होंने तेईस दे दी हमें, तो अगर हम आठ पे अप्लाई करें, आठ और तेईस होता है आपका इकतीस, और आठ में से तेईस घटा दें तो कितना आएगा, और तो ये होता है आपका तेईस में से आठ घटाएंगे तो पंद्रह बचेंगे, और ये आपकी भाज्य संख्या है तो ये ऑप्शन ए नहीं हो सकता। इसी प्रकार से आप आइए बारह पे, तो बारह को जब आप ट्राई करेंगे तो ये भी आपकी एक संख्या भाज्य आ जाएगी। इसमें देखिए कैसे, तेईस और बारह आपका हो जाएगा पैंतीस जोड़ने पर, तो ये भाज्य संख्या बन रही है। ऐसे ही आप देखेंगे, देखिए अठारह और तेईस में देखिए कॉम्बिनेशन, अब जब अठारह में और तेईस जोड़ेंगे तो आठ और तीन ग्यारह और दो एक तीन एक हासिल का चार, योगफल इतना हो गया। और तेरह में से आठ गए तो पाँच, बस यानी तेईस में से अठारह गए तो पाँच। अब दोनों संख्याएं देखिए आपकी रूट संख्याएं हैं, ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो आप देख रहे होंगे ऑप्शन नंबर सी सही हो गया। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है आपका, देखिए यदि किन्हीं दो प्राकृतिक संख्याओं का योग अड़तालीस हो, उक्त संख्याओं का अनुपात कदापि नहीं होगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि जो अनुपात दिया है इनको जोड़ करके इसमें भाग दीजिए। भाग जिसका चला जाए वो तो संख्या हो सकती है, लेकिन कदापि नहीं होगी तो इसमें भाग नहीं जाना चाहिए। तो देखिए पाँच और तीन आठ हो रहा है, आठ छः अड़तालीस, इसमें भाग चला गया। और इसके बाद देखिए सात और पाँच बारह, बारह चौका अड़तालीस, ये भी चला गया। और ये होता है आपका छः दो आठ, आठ का टाई हमने पहले कर लिया है। और पाँच और दो सात, सात का भाग देंगे इसमें नहीं जाएगा, तो ये केवल ऑप्शन नंबर डी, ये अनुपात नहीं हो सकता, ये आपका सही हो जाएगा डी वाला।
अगला प्रश्न है, एन के विषम पूर्णांक होने पर निम्न संख्याओं में कौन एक सम संख्या होगी, सम पूर्णांक होगी। देखिए एन अगर विषम है तो विषम है तो देखिए विषम का आप विषम में गुणा करेंगे तो विषम संख्या प्राप्त होगी, और विषम में से आप सम संख्या घटाएंगे तो विषम ही बचेगी। आप एग्जाम्पल से देख सकते हैं इसे। इसी प्रकार से यहाँ देखेंगे इसे विषम संख्या का वर्ग करेंगे विषम संख्या मिलेगी, और उसमें विषम संख्या अगर उन्होंने मल्टीप्लाई किया तब भी विषम ही रहेगी, उसमें सम संख्या जोड़ेंगे तब भी वो विषम ही रहेगी। और अगला प्रश्न देखिए, ऑप्शन देखिए, इसमें विषम संख्या का वर्ग करेंगे विषम आएगी, और विषम में विषम का गुणा करेंगे तब विषम रहेगी, और विषम में विषम को जोड़ते हैं तो आपको सम संख्या मिलती है। फॉर एग्जाम्पल विषम संख्या आपकी तीन है और विषम संख्या पाँच है, जोड़ने पर आपको आठ मिलती है, ये देखो सम संख्या मिल गई। तो इसलिए आप ऑप्शन नंबर सी सही कर देंगे। यहाँ पर चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। काजोल एक घंटे में एक किताब का एक बटे तीन भाग पढ़ती है। अब बताइए एक घंटे में वो कितना पढ़ रही है, एक बटे तीन भाग पढ़ रही है ना। तो अब इसको इतने घंटे में कितना भाग पढ़ेंगी, बस इतना निकाल लीजिए। दो सही एक बटे पाँच का मतलब होता है पाँच दूनी दस, दस और एक, या मान लीजिए दो दशमलव दो हो गया। अगर दो पाँच का भाग एक में करेंगे, न जाने का जीरो यानी दशमलव बना देंगे तो दस हो जाएगा और पाँच दूनी दस हो जाएगा। तो ये आपका जो है बराबर रहेगा दो सही एक बटे पाँच, ये दो दशमलव दो घंटे के बराबर होगा। ठीक, अब आप देखिए एक घंटे में इतनी किताब पढ़ रही हैं वो, तो दो पॉइंट दो घंटे में कितना पढ़ेंगे, इसमें दो पॉइंट दो का मल्टीप्लाई कर देंगे, दो पॉइंट दो बट्टे तीन, शेष कितना रह जाएगा, तो उसमें से एक में से इसे घटा देंगे, तो एक minus two point two upon three, point उठा लीजिए, यहाँ जीरो लगा देते हैं, पॉइंट से हटा करके जीरो लग जाता है। अब इसका एलसीएम लेंगे ना, तो ये आएगा यहाँ तीस आ जाएगा, इधर तीस में से बाईस गया तो आपका बचेगा आठ बट्टे तीस, और चार से इसे काट दीजिए दो बार, नहीं दो से चार बार कटेगा, और दो से इसे काटेंगे तो पंद्रह बार कटेगा। तो आप देख रहे होंगे इसका जो आंसर आएगा चार बट्टे पंद्रह, जिस ऑप्शन में होगा वो ऑप्शन सही हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर सी। चलते अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है आपके सामने, यदि एक संख्या से एक बटे दो घटाया जाता है और उसके बाद एक बटे दो से गुणा किया जाता है तो संख्या एक बटे आठ में बदल जाती है। मान लीजिए आपकी संख्या क्या है, एक्स है, और संख्या से एक बटे दो घटा दिया हमने, यानी एक बटे दो घटा दिया, और उसके बाद हमने एक बटे दो से गुणा कर दिया तो वो एक बटे आठ में बदल जाती है। तो इससे इसे काट देंगे तो चार बार कटेगा, और ये माइनस की संख्या है, जब राइट हैंड में ले जाएंगे तो ये प्लस की हो जाएगी। तो x बराबर जो बनेगी संख्या आपकी वो एक बटे चार हज़ार बची काटने के बाद, और एक बटे और दो उसमें जोड़ देंगे। जब इसे एलसीएम लेंगे तो चार ही आएगा इसका एलसीएम।
और यहाँ एक आएगा और यहाँ आएगा दो, दो और एक होता है आपका तीन बटे चार। ऑप्शन में जो होगा वो आपका सही हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। दो अंकों वाली संख्या के दोनों अंकों का योग नौ है, तो यहाँ सब में देख रहे देखो ये नौ, ये भी नौ, ये भी नौ, ये भी नौ, ये तो फॉलो हो गया। इस ऐसे प्रश्नों को आप केवल वेरीफाई करा लीजिए। यदि संख्या में सत्ताईस जोड़ दिया जाए तो अंकों का क्रम उलट जाता है। चौवन ले लिया हमने यहाँ पर, और अगर हम सत्ताईस जोड़ दें तो उल्टा नहीं हो रहा ये, इसे छोड़ दीजिए। अगला ऑप्शन देख लीजिए, इसमें अब कौन सा ट्राई करेंगे आप इसमें। मान लो मैं छत्तीस को ट्राई करता हूँ इसमें लास्ट वाले को, तो अगर हम इसमें सत्ताईस जोड़ दें तो ये होगा आपका तेरह, हासिल एक, तीन दो पाँच एक छः। देखिए छत्तीस का उल्टा तिरसठ ही होता है, हाँ होता है, तो आपका ऑप्शन नंबर छत्तीस डी सही ऑप्शन सही है इसमें। तो ये था आपका यूपी टेट 2013 का मैथ पार्ट का सॉल्यूशन। और 2013 के बाद जितनी परीक्षाएं हुई हैं यूपी टेट की, उन सभी के गणित पार्ट को मैंने यूट्यूब चैनल पर अपने पे प्लेलिस्ट बना के डाल दिया है, आप वहां से इसे देख सकते हैं। और इसके बाद में आपका 2011 का पेपर और रह गया है, उसको भी मैं डाल दूंगा बना करके। इसके बाद मैं अन्य विषयों पर भी अपनी वीडियो लेकर के आऊँगा। केवल मैं इस समय ये शुरुआत कर रहा हूँ इसकी, केवल यूपी टेट के पुराने पेपर्स को लेकर के। तो अभी मैं गणित कवर कर रहा हूँ, उसके बाद आपका पर्यावरण कवर करूँगा, फिर आगे ऐसे मैं आगे, आगे श्रृंखला बढ़ाता रहूँगा मैं। तो यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, अपने मित्रों को शेयर कर दीजिए जो आपकी शिक्षक भर्ती से संबंधित है, सुपर टेट से या टेट से या सी टेट से तैयारी कर रहे हैं, तो मैथ प्रत्येक में आता है, तो आप पुराने पेपर्स के माध्यम से अच्छी स्टडी कर सकते हैं। और भी मैं इसके बाद वीडियो बनाऊंगा, तो आप हमारे चैनल पर बने रहिए। और यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जिससे हमारे आने आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video.